वेल्कम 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 रेडियो उडान सुन रहे सभी शुरुताओं का स्वाधत करते हुए मैं विकास मुनोद आपको पॉइंट ऑफ यू के एक नए एपिसोड की ओर लिया चलता हूँ विकास मुनोद आपको पॉइंट ऑप लिया चलता हुए नमस्कार, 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 विकास मैं तो भाई बिलकम अच्छाउन है इंजॉइंग माई समर हॉलिडेज, मगर अपसोस सुट्टियां खटम होने वाली हैं, तो आज फिर हाजिरू मैं आपके साथ, पॉइंट आफ यू का एक नए एपिसोड लेके, पॉइंट आफ यू, एक ऐसा शो, जिसमें हम एक ऐसा मुद्दा डिसकत करते हैं, जो उस वीक importance रखता है, या उस वी सुर्फियों में चाया रहता है, या फिर कुछ ऐसा मुद्दा, जो बहुत ही interesting हो, जिसके बारे में लोगों का interest हो, जानना चाते हैं लोग इसके बारे में, तो ऐसे issues को लेके हम discuss करते हैं, तो उसी कड़ी में आज का show भी आपके सामने प्रस्तुत ह and for those who do not know about this show, those who join this show for the first time today, let me tell them, you can listen to point of view at 8 p.m. on every Thursday and 3 p.m. on every Friday अगर आपको लगता है कि कोई topic यहां पर discuss होना चाहिए, कोई presentation किसी topic के उपर यहां पर देनी चाहिए, तो आप मुझे inform कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहते हैं कि आप आके कुछ प्रसेंट करें शो में, अपनी interest का कोई topic या कुछ शेर करें, तो आप वो भी बेज़ि कर सकते हैं, all you have to do for that is to just write me an email or just swipe a WhatsApp text, so mera email id, पहले बता दो आपको, vikas.munodh at yahoo.com, vikas.munodh, m for mumbai, u for rukta pradesh, n for nagaland, o for uti, n for tamilnadu, vikas.munodh at yahoo.com, and my mobile number is 98404-78204, I repeat, 98404-78204, तो बस, जुड़ जाइए, तो दोस्तों, मैं सोच रहा था, ये, घर्मियों का मौसम है, ये बड़ा circle है, इसके अंदर बहुत सारे मौसम होते हैं, IPL का मौसम होता है, mangoes का मौसम होता है, exams का मौसम होता है, चुपियों का मौसम होता है, और results का भी मौसम होता है, और अब ये results का मौसम चल रहा है, अब admission का भी शुरू हो गया है, कुछ मुद्धों पर थोड़ी गेराई से इसक्षिन की जाए तो हम करेंगे वस्टप बत नौट इफोर वे लिस्टन तो इस सोल रंदिंग, हाट रंदिंग सॉंग फ्रम दे मुवी बाग बाग यस यह राइट, इस दे टिटल ट्राक Let's break the monotony and check a leg with this nice, melodious number Stay tuned to Radio Radon Life of Life बाग को जन्म देने वाला बागवान परिवार को जन्म देने वाला पिता दोनों ही अपने खून पसीने से अपने पौधों को सीचते हैं ना सिर्फ अपने पेड़ से उसके साय से भी प्यार करते हैं क्योंकि उसे उमीद है एक रूस जब वो जिन्दगी से ठक जाएगा यही साया उसके काम आएगा क्योंता प्रूस जाएगा खरती तर से हम बर बर से रुत आए रुत जाए हाए हर मासम की खुश वो चुन के बाग वाँ बाग सजाए बागों के हर फूल को अपना समझे बाग वाँ बागों के हर फूल को अपना समझे बाग वाँ हर घड़ी करे रखवाले पत्ती डाले डाले जीचे बाग वाँ बागों के हर फूल को अपना समझे बाग वाँ बागों के हर फूल को अपना समझे बागवाँ हर घड़ी करे रखवाली पत्ती डाली डाली सीचे बागवाँ बागवाँ रब है बागवाँ बागवाँ रब है बागवाँ ओ मधुबन की बाहार ले आए मौसमरी तेरी ते हर जनम जनम की त्रिशना बज़ गई बिरहा के छड़ बीते हर बिरहा के छड़ बीते फिर सजाएं विक्रें अपने बागवाँ बागवाँ रब है बागवाँ बागवाँ रब है बागवाँ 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 अगली थाम के जिन विरवों का हमने दिखाई राह मत पिता की उनके मन में तनक नहीं परवाँ हूँ असवन भर नेरों से इनको देखे बागवाँ असवन भर नेरों से इनको देखे बागवाँ बागवाँ रब है बागवाँ बागवाँ रब है बागवाँ बागवाँ रब है बागवाँ बागवाँ कितने दुख की अगनी डाले पंजर हो गए खेत हरी भरी जीवन बगियां से उड़ने लगी है रेत हर क्या वोया था और क्या काटा सोचे बागवां क्या वोया था और क्या काटा सोचे बागवां बागवां रब है बागवां बागवां रब है बागवां यही सोच के साते लिख दी इन फूलन के नवां इनकी छाईया छाईया बीते उम्र की ढलती शाम घुन्चे हर दम ही मुसकाए चाहे बागवां हर घड़ी करे रखवाई पत्ति डाली डाली तीछे बागवां बागवां रब है बागवां वो सूरज है लाए जिसने दूप आंगन आंगन में क्यूं है अकेले पन का अधेरा आज उसी के दामन में क्या चाहा था और क्या पाया सोच बागवां क्या चाहा था और क्या पाया सोच बागुबाँ बागुबाँ रब है बागुबाँ जा से खिर्द रब है बागुफबाँ रब है बागुबाँ ओ विल्कम बागुबाँ तो जैसे कि मैंने का ये है डॉत능 मौसम गभा और मौसमियूं तो अच्छी कॉल लिसमें और उनिसरीव भी मिलेगा जब आपके सच्छाई है तो फिर आपको अच्छी कॉलेजिस के अदिशन दिलना भी लगबग नमुम्किन है आपकोस देरा अधर सोर्सेस्टो गेट इंटो गेट इंटो गेट इंटो गेट इंटो वन अन मेरिक्ष तो कुछ इसी चीज के उपर आज हमारा शो है हम देख रहे हैं पिछले दो-तीन हक्तों से अलग-अलग स्टेट बोर्ट के रिजल्स आ रहे हैं फिर अभी यूपीएस्टी का भी रिजल्स आया था तो रिजल्स और पोरिंग अवरिवैर अरू उन्सित सब्सक्राइब रिखी एवरबल अब मैंने आपसे कहा था कि जो मार्क अच्छे लाएंगे उनको अच्छी उनिस्टी में अच्छी कॉलेजिस में दाखिला में लेगा जो मार्क अच्छे नहीं लाएंगे लाएंगे मदलब वो हात मलते रह जाएंगे That is fine if the process is very transparent as they claim it to be मगर उतना पारदर्श्मिय यह process नहीं है तो हम यह सोचने पर मजबूर होते हैं कि क्या सिर्फ मांक्स ही एक yardstick है जिसके उपर students को बापा जाए अगर मांक्स के उपर जाके मांक्स को एक group लेके हम students को अच्छी उन्विश्टीस में दाक्षिला दें तो आपने पिछले अच्छी देखा होगा गनेश कुमार क्या गनेश कुमार को एक टॉप इन्विश्टी में अड्मिशन मिलना चाहिए और जो उससे भी बहुत अच्छा कर सकते हैं हुनर है काबिलियत है मगर तिनी वज़ों से उन्हें अच्छे मांक्स नहीं मिले क्या ये न्याय होगा उनके साथ कि वो हाथ मलते रह जाएं और गनेश कुमार जैसे स्टूडन्स जिनके पास और कोई प्रमान नहीं है उनकी काबिलियत का सिवाए उनके पेपर पे लिखे वे उन मांक्स के अलावा अगर ऐसा होता है अगर सिर्फ मार्क्स पे ये स्टूडन्स को देते हैं अड्मिशन तो क्या हमारा देश का भविश्य है सुरक्षित है इन सब चीजों के उपर हम डिस्कस करेंगे मुझे तो बहुत भुस्या आता है जो कुछ हुआ पिछले अप्ते और मुझे पता है आप सभी को उतना ही भुस्या आता होगा तो भुस्ये को एक किनारे रखने हुए हम इसके उपर थोड़ी पीडियस दिसकेशन करेंगे आप अपर बिस शॉट पर शॉट प्रिक्ष। से तुन्स रदियो दान्स अलए आप एक उसकेशन करेंगे जबान जानमन हसीन दिरुबार दम दम युडिती है दूअ सो पंकर गातेरे नाम के उडान आईजल जल दा रहा है सिर्फ रेडियो उडान पर तुन से रही है रेडियो उडान पर फ्लाइज ओफ लाइज अब अब हलो हलो विट्टू आँ यार तुँ आया नहीं मैंने कल बताया था कि इंट्रुवे कर जाना मेरे ट्रेन निकल जाए कहा है तुँ हाँ यार बस आगया पाँच मिनिट में आ रहा हूँ मैं बस तरी पास हेलो हाँ यार बिट्टू पाच मिनट रहे गे मेरी ट्रेन निकल जाएगी कहा है तू बस यार बाहर ही हूँ आ रहा हूँ आ रहा हूँ तू बस वेट कर आ गया मैं काश कि आपने सही समय पर केन का इस्तमाल सीख लिया होता तो आज हाला ऐसे नहोते हैं इसलिए दोस्तों कीजिए केन से दोस्ती क्योंके नो केन नो गेन लेडियो पुडान द्वार चल्फित में जारी वल्कम बैंक आप सुन रहे हैं पॉइंट आफ यू विट मी विकास मुनोर तो दोस्तों पिछले हफ़ते हम सबने लेखा टीवी पे जो द्यूस रिपोर्ट्स आ रही थी तो बिहार के एक छात्र गनेश कुमार जिसका नाम है और उम्र वो फेव करते हैं कि 24 साल उन्हों ने आर्ट्स ग्रूप पे टॉप किया है पिछले साल हमने देखा रूबी का वो भी बिहार से था वो साइन्स ग्रूप से थी और ये जनाब आर्ट्स ग्रूप से थी और इनके चॉइस आफ सर्जेक्स देखिए म्यूजिक होम साइन्स में इनके अल्मोस्ट सिस्टी फाइव गाए सेवन्टी सेवन्टी से और होम साइन्स में भी काफी अच्छा स्कोर किया इन्हों ने मगर जब मीडिया वाले वहां पे पहुंचे जैसा कि वह स्वभाविक है जो भी टॉप करता है उनसे वह बात करते हैं मीडिया वाले तो यह जनाब ना गाह पा रहे थे ने बजा पा रहे थे और जब इनसे पूछते हैं कि आपके हाथ क्यों नहीं चल रहा है तो वह कहते हैं मौसम क्राब हैं इसे अच्छा नहीं लग रहा तो हाथ चलना यह नहीं है कि उनको भाम अनी गज़ल कणने के लिये का या फिर मैं खुट गुट कुछ प्ले करने के लिए खार हुआ और वो सिर्फ सारे गामापा प्ले करने है वाले के अब सारे गामापा तो मैं आपको बसा दूँ कर मुझे कोई कीवर्ड दे तो मैं भी बजा सकता हूँ मुझे कोई musical का musical instruments को कोई training नहीं है बट विद बेसिक training I got in school तो यह तो music में major करने हैं जवल दूँ वो सारे गामापा बजा नहीं पा रहे हैं और ठीक से गान नहीं पा रहे हैं सूर नहीं मिल रहे हैं और the order of swara's notes सारे गामा पादा नहीं था मगर वापस वो सानी दापा मागरे था वो उल्टा जब भूगाते हैं वो बराबर नहीं कहा पा रहे हैं और इसे बहुत सारे सवाल किये गए इंग्लिश में इंग्लिश के synonyms नहीं नहीं बगेरा पता ही नहीं चलता हैं को क्या बोल रहे हैं उनसे का accommodation का कही है तो फो बोल रहे हैं ACO, ACO, MO, DATION, DA, CION ऐसा कुछ बोल रहे हैं इंग्लिश की स्पेलिंग लिए हिंदी जैसे जोड के बोल रहे हैं और home science generally is a group taken by women, no offense but that's the fact generally girls prefer करते हैं home science पढ़ना, बहुत ही कम boys home science पढ़ते हैं और उनसे जब पूछा गया क्या आपनी home science क्यों लिया तो he clearly states that to get moma तो यह है हमारे state के topper अब इनपो admission मिलेगा अच्छी university में if this marks are only artistic only parameter of any judgment और जो सच मुझ में music अच्छा गाते हैं बजाते हैं और जो लड़किया सच मुझ में home science में अच्छा करती हैं जो बच्चे सच मुझ English बहुत अच्छा बोलते हैं लिखते हैं पढ़ते हैं उनकी कोई value नहीं है उनको line में इन जनप से पीछे खड़े रहना पड़ेगा तो this is the transparency of our educational system particularly in states like Bihar क्योंकि यह पहले बार नहीं हो रहा है Bihar में this is the second consecutive year that is और उनका past percentage आप देखें कितना है 60% से उपर students fail हो चुके हैं और जो बचे कुझे past हो भी गए उनके marks और performance का कोई style mail ही नहीं बैटता मैंने वो गाना जानबूस के play किया था first वाला बागबान वाला बस difference ही है कि वहाँ पे बागबान बाप नहीं है बागबान यह देश है यह देश जिसकी government अपने नागरिकों को अच्छी पढ़ाई देने के लिए सिक्षा देने के लिए बहुत कुछ infrastructure wise curriculum wise human resources in terms of appointing teacher human resources wise बहुत कुछ खर्च करती है बहुत invest करती है बट after claiming all those facilities इसको कोई tax नहीं है government school में कोई fees नहीं है just you have to study in spite of all that all that they give back to this nation is this scrap क्या इस देश को यही सिला मिलना नहीं आजादी के 70 साल हो गए और हम लोगों ने इतना invest किए education में इतना invest किया है और फिर भी कुछ state आगे नहीं बढ़ पारें ठीक है नहीं बढ़ पारें अगर वो वाजिब कार्णों से हो तो समझ सकते हैं मगर students की as small practices मगर यह स्ट्रिप student की बात नहीं है अगर गनेश कुमार ऐसा perform करते हैं तो ठीक है उन्हें फेल होना चाहिए वह पास कैसे हो गए तो इसमें किसकी मिले भगत है यह चीजें जानना बहुत जरूरी है तो मुझे तो कभी कभी लगता है कि इनके जो एजुकेशन ऑफीशियल्स हैं डिपार्टमेंट आफ एजुकेशन के ऑफीशियल्स हैं और जो भी इवैलिवेटिंग कीशियल्स हैं इन सब का टेस्ट देना चाहिए और जो भी सेस्ट में अच्छा नहीं कर पा रहे हैं जो भी अपने आपको साबित नहीं कर पा रहे हैं जो भी अपने आपको साबित नहीं कर पा रहे हैं भया क्यों पाले ये देश उनको इनकी सालरी क्यों दे ये दे हम क्यों टैक्स भरें इनकी सालरी देने के लिए कुछ और बगर अफर लिस्निंग तो इस वोनर्फल सौंग शाय फुडा फुसा थंडा हो जाई लेक तर मनॉटनी और शेकले लेक विद इस सौंग शेय तुने तो रडियो दान अप्राइट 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 पूजा न किसी बुथ को सजदे न किये मैंने पूजा न किसी बुथ को देखी जो तेरी सूरत प्यारा ने लगा मुझे को सजदे न किये मैंने पूजा न किसी बुथ को सजदे न किये मैंने पूजा न किसी बुथ को सजदे न किये मैंने पूजा न किसी मुथ को देखी जो तेरी सूरत प्यारा ने लगा मुझे को लगा ने लगा लगा ने लगा दिल आप धड़कता है धड़काया नहीं जाता ये राज महबत का समझाया नहीं जाता अंजान सिराहों में खाबों की बनाहों में अंजान सिराहों में खाबों की बनाहों में देखी जो तेरी सूरत प्यारा ने लगा मुषको लगा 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 ला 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 एहसास के धारों पर अर्मान मचलते हैं दो जिस्म महाबत की एक आग में जलते हैं एहसास के धारों पर अर्मान मचलते हैं दो जिस्म महाबत की एक आग में जलते हैं कुछ भी ना कहा फिर भी कुछ भी ना सुना फिर भी कुछ भी ना सुना फिर भी देखी जो तेरी सुरत लारा ने लगा मुझे को सजदे न किये मैंने उजान किसी बुठ को देखी जो तेरी सुरत प्यारा ने लगा मुझे को देखी जो तेरी सुरत प्यारा ने लगा मुझे को लगा मुझे को लगा मुझे को लारा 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 कभी कभी केपबल कैंडिडेट लिपाउट हो जाते हैं और सिर्फ मार्क के आथार पर कुछ इंकेपबल कैंडिडेट अंदर चले जाते हैं तो हम बात कर रहे थे गनेश कुमार की केस की और उनका जो मीडिया ने देस्ट लिया तो यह एक तो था इनका मार्क और यह परफॉर्मंस के बीच का वह गैप है दूसरी चीज इस केस में सामने उबर के आई वह है एज फजिंग अब यह सिर्फ एडुकेशन तक सीमित नहीं है यह रॉट यह रॉट यह रॉट है स्प्रेट अब यह कैसे मैं आपको बताता हूं जब इनका रिजल्ट आया इनको इतना मीडिया कवरेज मिला तो इनहीं के एक मित्र ने यह दावा कर दिया यह जनाफ जो अपने आपको 24 साल के बता रहे हैं उन्होंने इनी के साथ उनी के साथ गनेश कुमार ने सेंस का एक्जाम 1990 में लिखा था समझ रहे हैं आप यानि कि आज से 27 साल पहले तो यह 24 साल की उमर का आपने आपको बता रहे हैं वह एक्च्वली 27 साल पहले ही तेंस का एक्जाम लिख चुके हैं तो आज समझ लिए यह 40 कितने के होंगे अगर आज समझ लिए यह 40 10 का एक्जाम लिखते हैं अगर 15 यह का भी लिखते हैं तब भी इनकी उमर 42 होती है और बस फिर क्या था एजन्टी थर्कत में आगें कि अपने पड़ेगा तो जब इन्होंने पूरी जांच अपने की तो पता चला कि इनकी एक्शुल एज 41 साल की है मुझे तो यह भी डाउट लग रहा है यूंकि 41 साल कैसे होती है इसका मतलत कि उन्होंने 14 साल की उन्हों टेंटी परिश्चाइदी थी आगर उनकी मित्र की माने को किसर उन्हों को बदुब तो एक 41 साल का आदमी किन के साथ चोटे-चोटे बच्चों के साथ 16-17 साल की उन्हों के अठारा 11 साल की बच्चों के साथ कि अपनी मतलब कमपेट करके अपनी काविलयत का लोहा मनवाना चाहता है यह शर्मनाक बाथ है आप किसके उसाथ compete करोगे अगर आप समझे 20 साल के हैं या 25 साल के आप से कहीं एक दो साल की उम्र के बच्चे के साथ compete करो तो क्या आप करोगे मगर यही तो दिया है हमारे गनेश्कुमार और उनका मकसद बिलकुल साफ है जो भी जॉब ऑपर्चनिटीस आती है गौर्वर्मेंट की उसमें वह अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि ज्यादा तर जॉब ऑपर्चनिटीस ऐसी होती है वहां पे एक एज लिमिट होती है आप 25 साल से उपर नहीं सकते हैं फाप्लाई कर सकते हैं उल्मौस की आता स्पा अदमी को ऐसां, साथ साल की उपर में रेटायर होना चाहिए, यह साथ की तर शाल सब्सक्राइब काम करेंगे और वो भी एक फर्जी तरीके से अंदर जाते हैं तो यह है हमारा educational and administrative system अब यह birth certificate कैसे इन्होंने forge किया इसके उपर भी मुझे लगता है बहुत बड़ी चांच कराने की जुरूरत है मैं और आप अगर चाहें तो इतनी आसानी से कर नहीं सकते अपना एज चेंज करके सटिफिकर चेंज नहीं कर वा सकते मग इन्होंने कैसे कर लिया क्योंकि किसी की साथ कांट के बिना इतना बड़ा काम एज पच किया फिर एक्जान दिया और उसमें भी टॉप किया और आता वाता कुछ नहीं तो यह एक कानी है हमने देखिए गनेश कुमार की इस देश में नजाने कितने गनेश कुमार है जो इनसे भी पहले पढ़ लिखके आज बड़े-बड़े पदों पर बैठे हुए हैं जस्ट साइन करते हैं और काम कुछ नहीं क्योंकि उनको आता ही कुछ नहीं इनको हम मोटी-मोटी साल्डरीज देखे बड़े-बड़े बंगलों में बिठागे बड़ी घाड़ियों में गुमाते हैं हमारे टैक्स के पैसे देखे यह लोग तो बिलकुल сообщ निकल जाते हैं और बेवकूप तो हम बने हम टाक्स देते हैं, हमारी टाक्स से इनकी इंकम होती है और वो घूस लेते हैं वो अलग क्योंकि घूस देके वो अंदर जाते हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे We'll be right back after this short break Stay tuned to Radio Dan, A Flight of Life कभी महक की तरा हम गुलों से उड़ते हैं कभी धूएं की तरा परवतों से उड़ते हैं ये पैचियां हमें उड़ने से खाक रोकेंगी कि हम परों से नहीं होसलों से उड़ते हैं जी हाँ दोस्तों, आप भी जुड़ जाएए हमारे साथ अपने खौबों की उड़ान लिए, अपनी कलपनाओं की उड़ान लिए, अपनी खाहिशात की उड़ान लिए लॉग उन कीजिए www.radio.radio.com और चलिए हमारे साथ एक कवी न खत्म होने वाई उस सफ़र पर जिसका नाम है रेडियो उड़ान हरे हो सामा, कितने पैसे दिये इस मोबाइल के रे? पूरे पचास हजार सुना, पूरे पचास हजार क्या सुनोगे महारती फोन मा? उड़ान आइडल उड़ान आइडल? ये उड़ान आइडल किस चुड़िया का नाम है रे? संगीत का जद सब के सर पर चड़के बोलेगा किसी का सुर लगेगा और किसी का सुर दूलेगा किसकी होगी जीव और कौन खाएगा मात? ये सिर्फ वक्त ही बोलेगा हब आएगा मजा खेल का इंटरनेट रेडियो पर संगीत का महा मकाबला उड़ान आइडल दस जूर से हर सनिवार रात नो बजे से रेडियो उड़ान पर गबबर भी सुनेगा ये उड़ान आइडल सुनते रहो रेडियो उड़ान ए फिलाइट ओप लाइफ वल्कम बाक आजकल हम यूज में अक्सर देखने हैं कि डॉक्तर की लापरवाई से मरीज की जान चली जाती है गल्ती से खून चड़ा देते हैं कोई और ग्रूप का जब किसी और ग्रूप का खून करी होता है क्या आपने कभी सोचा है ऐसा क्यों होता है क्या डॉक्तर सच में कि इतनी बेसिक चीजों के लापरवाई कर सकते हैं यह सवाल बेशक आपके जैन में भी आता होगा और उसका सिंपल सा जवाब है कि बेशक कर सकते हैं अगर वो डॉक्तर गनेश कुमार जैसे टॉपस हों क्योंकि उनको मेडिकल सीट लेने के लिए क्रोड़ो रुपे खर्च करने पड़ते हैं क्योंकि काबिलियत नहीं है तो फिर आपको डोनेशन देके ही अंदर जाना पड़ता है एंड देन वंस्यू दू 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 आपको अंदर मनी बैक तो दो क्रोड रुपे दिये हैं तो मुझे दो क्रोड रुपे वापस कैसे कमाने हैं कुछ तो करना पड़ेगा तो खोल के बैठ जाते हैं अपनी जोला चाप क्लीनिक्स या हॉस्पिटल्स और बिचारे सीदे सादे बोले भाले पेशिंस को ठग लेते हैं हमने देखा होगा बहुत सारी इमारतें बनाने के एक दो साल बाद ही गिर जाती हैं या उनमें दरारे आने शुरूई हो जाती हैं क्यूंति हमारे इंजिनियर्स हैं गनेश कुमार इनको इंजिनिर्ज नहीं आती इननोंने सिर्फ इंजिनिर्न की डिग्री ले रखी है और हम जो बिल्डिंग अधर बनवाते हैं अब हम एडुकेशन डिपार्टमेंट में जाके इनका टेस्स तो नहीं लेतें कि दिग्रीज की चांस नहीं करवा सकतें और करवाएंगे तो भी क्या डिग्रीज तो और जिए रहेंगी लिए कि मार्क्स कैसे आएं वो हम कैसे चेक करें क्या हम इनका टेस्स के एंग्जिनीर्ग के अगर स्थिविल एटिर कुई है आप उनसे काम सही उससे काम सही है तो क्या लोग हम से यह एक्षपरकर करते हैं कि हम उनका घंर सथनी लेने घंर सब्सक्राइब लाइक हम होते हैं तो फिर हम एंज़िनियर को क्यों है नौट सेज़िकली, जब के सब गणेश कुमार है, जब के सब पैसे दे के अंदर आते हैं, फर्जी काम करते हैं, और इस देश की जड़े खोकली होती हैं और देश बिचारा उस बागबान की तरह सोचता रहता है कि क्या बोया और क्या काटा तो इस चीज़ को हमें एंड करना पड़ेगा हम एंड करेंगे तभी देश का एक नया सवेरा होगेगा वी बाग अधर इस शोट शॉजिकल बेगा शॉजिए झाथ भूड़ेगा तो डिए उड़ान अप्लीव लागबागा झाल झाल आजा सरां पर रात हम मर जाएंगे ओ मेरी जाओ मेरी कसम है तुमको तेरी बिना चीना भी क्या है चीना सुनो मेरी चान हो तुम आजना करने दूर चले जह कोई नख मिले बस तुम होड में हूँ जाने जाँ आजा सरां पर ना तो हम मर जाएंगे ओ मेरी जाँ मेरी कसम है तुमको तेरी बिना चीना भी क्या है चीना सुनो मेरी चान हो तुम माचना कही दूर चले जह कोई नख को मिले बस तुम होड में हूँ जानी जाँ I love you जानी जाँ जानी जाँ कर दो कर दो कर दो पूछती हूँ हवाओं के फुश्कों से मैं तपिया फूल मेरी मुहब्बत का कैसे ये मुर्छा दर्भा कोई बातर कहीं धूल का राह में जब उड़ा तेरी आने का हर बार मुझको तो धोगा हुआ सुना मेरी चान हो तो आजरा कर दूर चले जह कोई लग का मिले बस तुम हो और मैं हूँ जाने चान आजा सरंबर ना तो हम मर जाएंगे ओ मेरी चान मेरी कसम है तुम को तेरी बिना चीना भी क्या है चीना क्या चान भाम धरकने मेरी जिस दिन ये सो जाएंगी बेज दुबाँ मुझको लगता है तब लॉट कर आगे तुम यहाँ मैं रहू ना रहू प्यार के तो रहेंगे निशा हर नजारा कहेगा मेरे दिल की ये दासता सुना मेरी चान हो दो आचना कर ही दूरे चले जहां कोई नहां को मिले बस तुम हो और मैं हूँ जाने चाना आए लव यू चाने चाना आजा सरंबर ना चहां मर चाएंगे ओ मीरी चान मेरी कसम है तुमको तेरे बिना चीना भी क्यां है चीना सुनो मेरी चान हो दो आचना कर ही दूरे चले जहां कोई नहां को मिले बस तुम हो और मैं हूँ चानी चाना आए लव यू वेल्कम बाक तुम हमने इसर ये दिखाया की IIT, Indian Institute of Technology जितनी भी हैं वहां पे सीट मिलना कोई चमतकार से कम नहीं है कम नहीं था बड़ी मगर आज situation ऐसी हो गई है कि पिछली साल में यूश पढ़ रहा था वहां पे यह क्याया था कि बहुत सारी IIT की सीट वेकन पड़ी है Students आने के लिए तैयार नहीं है वाई और इस बार जब कैमपरस रेक्रूट्मेंट आये तो रेक्रूट्मेंट रेट रेशियो जो देखें IIT का बहुत कम और रेसेंट्ली अब यह IIT का स्लोडाउन चल रहा है अभी प्रूब्लम थोड़ा चल रहा है उसकी वज़े से तो स्लोडाउन हो गया है और एंजिनियर्स को अंसाइट ऑपरचनेटीज मिल नहीं रहें और उसी जिलसेले में एक स्टड़ी की गई थी और उसमें यह पाया गया कि more than 65% of engineers from India are non-employable मतलब इनको आप engineering field में नौकरी दे ही नहीं सकते यह काबिल ही नहीं है जुए ज़िस के भी थोड़े ठीक ठाक मार्व तो वह एंजिनियर्स में चलाजा है और इनके प्रोजेक्स तो कोई ओरिजिन होते ही नहीं है, सब के सब गनेश कुमार है यहां पर, तो जो सच मुझ में पढ़ना चाते हैं, वो हमारे आये की इसमें भी नहीं आना चाते हैं, हमारे जो बच्चे हैं, जो बिली डैलेंट हैं, वो भी अब देश छोड़के विद देश को शोनी की चिढ्या बननाना है, मगर इस गंदगी को साफ किये बगएर, इस रट को हटाये बगएर, हमारे देश कभी भी सोनी की चिढ्या बन नहीं सेकते हैं, तो सिस्टम को क्लीन करना है, तो कैसे करना है? सबसे पहले तो हमें उन टीचेस का रिगलरली टेस्ट लेना चाहिए जो स्कूल्स और कॉलेजिस में पढ़ाते हैं जैसे प्राइवेट एंप्लोई का अप्रेजल होता है वैसा इन लोगों का भी अप्रेजल होना चाहिए गॉर्मेंट जॉब कोई किसी की बाप की जागीर नहीं है कि जाके गद्दी पे बैड़ गया तो कोई हटा नहीं सकता अगर यह बदलेगी सबी थोड़ा विगर आएगा जॉब करने में और क्वालिटी वर्ग करने में सभी लोग डरेंगे नहीं तो गॉर्मेंट जो काम नहीं करना चाहते वो तो करेंगे ही नहीं इनका एन्वाल अप्रेजल होना चाहिए इनका टेस्ट होना चाहिए कि इनको कितना आता इनको कितना पड़ाते क्योंकि जब भी टीवी पे ये स्कूल की टीचर्स का टेस्ट किसी भी टीचर्स को कुछ आता ही नहीं तो इस हाज तो हापन रेगिलर्ली आइन वो ट्रांस्परेंट वे यहां पे कोई घूस वगेरा का काम नहीं होना चाहिए और नाट अन्ली टीचर्स यह जो असर लोग हैं जो इनके उपर सुपरवाइस करते हैं इनका भी कुछ अपरेजल टाइप होना चाहिए इनका टेस्ट होना चाहिए Each and everyone has to go through that अपरेजल प्रोसेस और उसके हिसाब से इनकी सैलरी ते की जाने चाहिए जैसे प्राइवेट करते हैं ठीक है आप इनको जॉब सेक्यूरिटी दे दीजे मगर इनकी सैलरी हाइक या सैलरी में कटाती डोनों होनी चाहिए इस अपरेजल के आधार पे If that happens everyone will fall in line सब को चिंटा बनी रहेगी पैसा कमाने की और इसके लिए वो अच्छा जॉब भी करेंगे That is one way of cleaning this system of our corrupt officials दोस्तों बहुत बाते कर चुका हूँ अच्छानक अभी देख रहा हूँ तो मुझे लगता है कि मैंने एक मिनट एक्टा ही ले लिया तो मुझे जल्दी से स्टूडियो खाली करना के लिए कि और के लिए मुझे लगता है मुझे विश्वास है कि आपको आज सा ये शो बहुत पसंद आया होगा सोचिए इसके बारे में ये इस एक शो नहीं है ये सोचने की बात है आत्ममंतन करने की बात है तो सोचिए और शायद हम में से कोई ऐसा पारफलो जो कुछ कर सके इसमें अगर हम कभी भी अपनी लाइफ में ऐसा कुछ कर सके तो try to do that so with the promise of meeting you next week this is Vikas signing out from the studios of Radio Udaan tata bye bye take care have a great week ahead stay tuned to Radio Udaan और अब तो Udaan Idle भी आरा है so stay tuned to Radio Udaan listen to Udaan Idle and be happy thank you very much tata bye bye see you